एकदम सच्ची घटना से इंस्पायर्ड, प्रेरित है। पहले ही बोल देता हूं, जो कहानी मैं सुनाने जा रहा हूं वो सच्ची घटनाओं से प्रेरित नहीं है, सच्ची घटना ही है, समझ एग्जैक्ट सच्ची घटना है। और yes, real ghost story, real incident जो मैंने देखा अपनी आंखों के सामने और उस इंसिडेंट में मैं भी इन्वॉल्व था। ठीक है, आ जाइए। बात है गर्मियों के छुट्टियों की, और मैं रहा हूंगा कोई एट्थ या नाइन्थ क्लास में, और मेरे से चार साल छोटा मेरा छोटा भाई है, तो वो रहा होगा सर फोर्थ फिफ्थ में, ठीक है, एग्जैक्ट नहीं पता है, फोर्थ फिफ्थ में रहा होगा। तो हम लोग गए हुए थे अपनी बुआ जी के घर, और जैसा कि आप जानते हो सर, <laughs> अपनी स्टोरीज में प्लॉट समझना बड़ा जरूरी है। यहां पर बुआ जी का हमारा घर था भाई, ध्यान सुनिएगा प्लीज। जो लोग गांव में रहते हैं थोड़ा बहुत वो मेरी बात से रिलेट कर पाएंगे कि बहुत सारे घर ऐसे बने होते हैं, बहुत सारे घर ऐसे बने होते हैं, ठीक है, जैसे मान लो ये गांव के अंदर आने की, और बीच में एक ओपन स्पेस होती है, ठीक है, खाली। जनरली वहां पे पीपल का पेड़ होता है कुछ गांव में, कुछ जगह में खाली होता है एकदम, ठीक है। तो हम लोग दोनों भाई गए हुए थे अपनी बुआ जी के घर पे, ठीक है, और बुआ जी का भी लड़का है जो कि छोटे वाली भाई की उम्र का था एकदम, उससे उसकी एज एकदम मैच होती थी, ठीक है। आप समझ पाएंगे कि छोटे बच्चों की जब एज एक दूसरे से मैच होती है तो उनसे उनकी फ्रीक्वेंसी भी बहुत अच्छी मैच होती है, उसी का खेलना पसंद करते हैं और ये वो। तो हम लोग गए हुए थे गर्मियों में बुआ जी के घर पे, ठीक है। ये बेटा जिसको जो आप आंगन बोल रहे हो, आंगन होता है घर के अंदर ओपन स्पेस। ये सभी घर हैं जितने भी मैंने बनाए ना, ये सारे घर हैं, बीच में, ठीक है, बीच में ओपन स्पेस होता है, ठीक है। जनरली कुछ गांव में इसको चौपाल बोला जाता है, जहां पर बूढ़े बुजुर्ग लोग, ठीक है, एक छोटी सी जिसको बोलते हैं चौकी, वो बनी होती है जिसपे बैठकर बूढ़े बुजुर्ग लोग जो है वो पत्ते खेलते हैं, वो वाला एरिया बोल दो। हमारे गांव में या बुआ जी के गांव में एकदम वो सपाट था, वहां पे कुछ भी नहीं बना हुआ था जब हम पहले गए। इस बार जब हम गए तो पता चला कि यहां पर इस एरिया को पूरा ऑक्यूपाई नहीं किया, बट यस बिल्कुल एकदम बीचों बीच टाइप्स में यहां पर एक घर बना हुआ था, और घर और वो भी न्यूली कंस्ट्रक्टेड। जब पहले गए थे तो ये वाली चीज एकदम खाली होती थी, फिर हमारा इतना अक्सर चक्कर लगता नहीं था, तो आप ऐसा समझो कि डेढ़ दो साल बाद में गए होंगे तो फिर हमें वो घर वहां दिखाई दिया। न्यूली कंस्ट्रक्टेड मतलब पेंट वेंट नहीं हुआ था, सीमेंट की दीवारें होती, मतलब जैसे अभी सिर्फ ढांचा खड़ा हुआ है, लकड़ी का काम होना अभी बाकी है, उस टाइप की सिचुएशन थी। तो जब हम वापस घर जा रहे थे, मतलब जब गाड़ी वाड़ी में बैठ के घर पहुंचने वाले थे, तभी मैंने कहा यार ये तो अपना यहाँ पर क्रिकेट ग्राउंड हुआ करता था, मैं तो ये क्रिकेट ग्राउंड का पूरा इसने स्पेस ऑक्यूपाई कर दिया, हमारा पूरा पिच खराब कर दी, अब कहाँ खेलेंगे नन्हे मुन्ने तेंदुलकर कोहली और ये सब कहाँ खेलेंगे। तो बड़ा ही मतलब डिससेटिस्फाई हुए, गए अंदर गए, ठीक है, चाय पानी जो भी होता है वो पीना पाना, ठीक है, वो स्टार्ट किया, बातें हुई। फिर बच्चों का क्या होता है, बहुत जल्दी ही खेलने का मन करता है। बाकी बड़े लोग तो क्या है बैठ के बातें कर रहे हैं आपस में, उन्हीं में उनका एंजॉयमेंट हो जाए, है ना, ठीक है। हमारा क्या था भाई, वो छोटा भाई, बुआ जी का लड़का, आस पड़ोस के सब <laughs> टोली एकदम तैयार, बोले आ जाइए भैया, लगाइए विकेट्स, ठीक है, और खेलना शुरू कीजिए। ये लगाई हमने छह विकेटें, मतलब छह तो नहीं <laughs> एक डंडी वही ठीक है, या फिर आप ऐसा बोल सकते हो कि वो जो सीमेंट की वो जो होती है स्लैब्स, वो खड़ी कर ली, एक तरफ रख ली चेयर, बोले आ जाओ भैया अब खेलना शुरू करते हैं। तो हम सब लोग खेल रहे थे, ठीक है। अच्छा, खेलने में इसमें एक और दिक्कत थी, वो भी समझिए जरा। इस घर के चारों तरफ, इस घर के चारों तरफ कुछ कुछ लोग रह रहे थे। कुछ कुछ लोग मतलब जो <clears throat> जिनके पास घर नहीं होता बेचारे, <clears throat> जिनको जहां जगह मिलती है वो उसको ऑक्यूपाई कर लेते हैं, ठीक है। हाँ, अब वो कब्जा है कि नहीं है मैं उस डिटेल में नहीं जा रहा हूं। हाँ, जिनके पास घर नहीं होता, जो अपने टेंट तान कर वहां पर रहते हैं, उन लोगों ने चारों तरफ से इसको घेर रखा था। हाँ, जहां से एंट्री थी वो छोड़ दो बस, बाकी चारों तरफ से घेर रखा था। उनकी जो छोटी छोटी बकरियां हैं वो बांध रखी है, उनके पास जो जिसको आप समझते हो कि ऊंट गाड़ा, समझते हो, ऊंट के पीछे जोड़ के जो चलाते हैं गाँव में, जिसपे जाल मतलब फसल रख के लाई जाती है खेत से, तो वो यहाँ पे बांध रखा है ऐसे करके। मतलब ये पूरा एरिया लगभग ऑक्यूपाइड था, बट हाँ हमारे लिए सफिशिएंट सफिशिएंट स्पेस थी खेलने के लिए। बट हाँ, एक मन में था ना कि यार पहले खाली हुआ करता कितना मजा आता था, अब जो है ये तो भैया गड़बड़ हो गई, और इसके आसपास भी लोग हैं। हमने खेलना स्टार्ट किया, खेलते गए, चौके छक्के, ठीक है, हाँ, रोना पीटना, नहीं खेलूंगा, <laughs> नहीं मेरी बैटिंग, मैं तो आउट ही नहीं था, वो सब बातें चल रही थी, ठीक है, हाँ ना। फिर आई बैटिंग मेरी, ठीक है, और थोड़ा सा मेरे को एक फायदा था कि वो बाकी जो लोग थे ना उसमें से एक और, मतलब हम करीबन सात आठ लड़के खेल रहे थे, वो सारे सात आठ में से सिर्फ एक था जो मेरी एज का था, बाकी सब ये चिंटू गैंडी थे, छोटे, चार चार साल छोटे, पांच पांच तीन तीन साल छोटे। तो इनको बहुत इनके <laughs> ये मारा जाओ लेके आओ, है ना, हाँ। तो मैं खेल रहा था और काफी देर से मैं खेल ही जा रहा था। एक बॉल मैंने मारी, वो गई इस घर के अंदर, ठीक है, हाँ ना। छोटा भाई जो है बुआ जी का लड़का, वो गया अंदर, बॉल ले आया, हमने खेलना स्टार्ट किया, वापस खेलने लग गए। शाम हो गई, क्योंकि हम एक तो पहुंचे ही लेट थे, दोपहर में पहुंचे थे, और फिर ऐसे करते करते शाम हो गई। फिर भैया आप जो है ये वाले जो खेल होते हैं, गली क्रिकेट जो होता है, ये सिर्फ एक ही मोमेंट पे जाकर बंद होता है जब लाइट डिम हो जाती है, क्योंकि आपके पास लाइट की फैसिलिटी नहीं है, ठीक है, हाँ ना। शाम हो गई, हम घर आ गए, ठीक है। घर आते ही बुआ जी का पहला रिएक्शन, बच्चे आए हैं, आते ही खेलने चले गए, कुछ खाया पिया नहीं है, शाम हो गई है, गांव में जल्दी खाना खा लेते हैं, बोले खाना खाते हैं, ठीक है भैया, खाना लगा दिया, ठीक है। मनपसंद सब्जी जिसकी होती है वो बनवाई गई, मेरी मनपसंद सब्जी जो है वो कड़ी है, ठीक है, कड़ी बनी, और कुछ मिठाई विठाई सारा जो भी होता है खाने के लिए वो रखा गया।
अब जब वो बुआजी का जो लड़का है उसने खाना खाया तो उसको होगी उल्टी, ठीक है, उल्टी हुई। हमने ज्यादा गौर नहीं किया, मैंने कहा हो सकता है जैसे है ना सबके अपने अपने विचार होते हैं कि हाँ भाई हो सकता है ज्यादा खेल लिया होगा, अंदर से शरीर गर्म होगा, उल्टी आ गई होगी, या फिर नहीं पचा होगा। उल्टी करने के कुछ देर बाद में वो लेट गया। थोड़ी देर बाद में उसके हालचाल पूछे तो उसको बहुत तेज बुखार चढ़ा हुआ था, ठीक है, हाँ है ना, मतलब जिसको बोलते हैं सडन तबीयत खराब, ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं हम, सडन तबीयत खराब, एकदम बुरी हालत होगी, समझ में। जनरल तबीयत खराब मतलब कि हाँ आपको खांसी जुकाम है, घर वाले बोलते हैं बेटा लेट जाइए, दवाई है, सो जा। अब पहले तो उसको यही रिएक्शन मिला था कि कोई बात नहीं बेटा, तू बाद में खा लेना, शाम को खा लेना, रात को खा लेना, पर अभी तू एक बार रेस्ट कर ले। रेस्ट करने गया तो उसको बेचारे बहुत तेज और तो बुखार, पर वो भी कहाँ टिक रहा है या मान रहा है, वो भी घूमे जा रहा है। उसको पता है ना कि आज भाई लोग आए हुए हैं, दिन के साथ एंजॉय मस्ती करनी है, बट उसका शरीर उसको अलाउ नहीं कर रहा। और तबीयत मुझे आज भी वो मतलब एकदम बोलते हैं ना इंसिडेंट, एज काफी बढ़ गई है बट याद नहीं है, बट हाँ ये पता है कि वो घूम रहा था बट उसका शरीर लाल था। लाल समझ रहे हो कि जब आपको बुखार चढ़ता है तो ये हिस्सा, ये ये कान, हाथ लाल या काले पड़ने लगते हैं। तो भाई साहब बहुत गर्म हो, उसको बहुत तेज बुखार था भाई साहब। अब हमसे पूछा गया, बोले क्या किया था बाहर? हमने कहा कुछ नहीं, <laughs> सिर्फ खेल के आए हैं। कि पता नहीं चलता ना बचपन में कब आपकी तरफ तलवार घूम जाए। बोले ये बाहर से ही कुछ करके आए हैं। और रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे पे आनी थी क्योंकि मैं उनमें सबसे बड़ा था। तो मैं कहा यार ये मैं लपेटा जाऊंगा बिना बात के। मैंने कहा कुछ नहीं किया, आपके दरवाजे के बिल्कुल सामने खेल रहे थे। अब आपने हमें देखा है कि नहीं देखा है, बाकी घरों में जाके पूछ लो, हम यहीं खेल रहे थे, कुछ नहीं किया। बुआजी जो है वो गांव की औरत है, पढ़ी लिखी है, मतलब पढ़ी लिखी नहीं है सॉरी, गांव के पॉइंट ऑफ व्यू से समझदार है, और वो जानते भी थे कि इस घर में क्या गड़बड़ है, हमें कुछ नहीं पता था। हाँ, जब उस कंस्ट्रक्शन वाले घर को देखा तो जितनी मेरी समझदारी थी उसमें से मुझे नेगेटिव वाइब्स ही आ रही थी, बिकॉज वो घर पूरा खाली पड़ा था। पूरा खाली मतलब कि आपने कंस्ट्रक्शन करवाया, उसके बाद में वो घर पुराना हो गया, आपने उसमें लकड़ी का काम नहीं करवाया। समझ में? आप देखोगे कहीं पर तो आधे कंस्ट्रक्टेड बिल्डिंग्स होती हैं या आधे कंस्ट्रक्टेड घर होते हैं, उनको बीच में रोक दिया जाए तो उनको खंडर बोलते हैं बेसिकली देसी भाषा में। तो वो खंडर वाली फीलिंग आ रही थी। और दूसरा उसके अंदर कोई था नहीं, उसको चारों तरफ से ये जो बंजारे होते हैं या जो भी होते हैं जिनके पास घर नहीं होता बेचारे, जो जहां घर मिलता है जगह मिलती है वहां पर वो रहने लग जाते हैं, तो उन्होंने उन्होंने उसको ऑक्यूपाई कर रखा था। तो थोड़ी फीलिंग समझ में आई नहीं, बट हमारा ध्यान खेल पे था तो हमने उधर ध्यान दिया भी नहीं। बात करते करते इस चीज पे पहुंची, बुआ जी ने पूछा कि क्या तुम इस घर में गए थे क्या? हमने कहा नहीं, घर में नहीं गए। फिर मेमोरी थोड़ी फ्रेश अप की, रिकॉल किया तो हाँ, मैंने कहा हाँ जी। मैंने कहा अब इसकी तबीयत ज़्यादा खराब है, अगर इसका कुछ इससे लेना देना है, जब तक कोई आइडिया नहीं था दिमाग में कि चल क्या रहा है। मैंने कहा हाँ एक बार मैंने एक शॉट मारा था, बॉल अंदर गई थी, ये बॉल लेके वापस बाहर आया था, बस बाकी हम यहीं खेल रहे थे जब से।
बुआ जी ने अपने बेटे से पूछा, मतलब वही मेरे भाई से, बोले अंदर गया तब क्या हुआ? बोले कुछ नहीं, अंदर एक आंटी थी बूढ़ी सी, मतलब क्या कितनी एज की? बोले मम्मी आप ही की एज की, बुआ जी की तरफ इशारा करते बोले आप ही की एज की एक आंटी थी, उन्होंने बॉल मेरी तरफ वापस फेंकी और मैं वो बॉल लेके बाहर आ गया। ना भाई साहब, इसके बाद में जो बुआ जी ने बोला, बुखार उसको क्या मुझे भी चढ़ गया। बोले बेटा उसके अंदर कोई आंटी नहीं रहती। अब उसने बोला कि नहीं मम्मी मैं सही बोल रहा हूं, उसने बॉल मेरी तरफ फेंकी, मैं बॉल लेके आया हूं। बोले वहां कोई रहता ही नहीं। बेसिकली ये गांव की पुराने लोगों की डिस्प्यूटेड जमीन है जिसपे एक इंसान ने कब्जा कर रखा है। उसने उसने गांव के खिलाफ जाकर वहां पर कंस्ट्रक्शन भी करवा दी। जिस पर कंस्ट्रक्शन करवाई है उसके नीचे किसी की आप बोल बोल सकते हो कि वहां पर किसी को पहले पुराने टाइम पे दफनाया गया होगा, मतलब ठीक है, यहां पर दो तीन परिवारों की लैंड डिस्प्यूटेड थी। कई बार ऐसा होता है कि बहुत टाइम से एक जमीन पड़ी है, उसको दो तीन परिवारों ने काफी साल तक नहीं संभाला, तो किसी एक ने उस पर जाके कब्जा कर लिया, तो वो बोलता है ये जमीन मेरी है। तो वैसी सिचुएशन थी, उसने घर भी बना दिया और उसके नीचे किसी को दफनाया गया होगा, और जिसको दफनाया गया होगा वो उन्हीं परिवारों में से कोई लेडी थी जिसकी मौत जो है वो पुराने, अब ये पुरानी कहानियां हैं जो वो सही कारण की वजह से नहीं हुई होगी या जो भी कारण रहा होगा। तो बोले ये वो लेडी थी और जो कि किसी को भी उस घर के अंदर टिकने नहीं देती। समझ में आया? हाँ, आप उस घर को अगर ध्यान से देखोगे, बुआ जी ने हमें समझाया, ध्यान से देखो उसमें क्रैक्स आए हुए हैं, जबकि अभी नया नया बना है। बोले जब इस घर का कंस्ट्रक्शन हो रहा था तो मजदूर रोज दिन बोलते थे कि इसके अंदर कुछ अजीब है। आप लेंटर समझते हैं? लेंटर जब बेस तैयार हो जाता है, पिलर खड़े करके इस पे छत लगाई जाती है। छत लगाने से पहले लोहे का एक केस यहाँ पे सजाया जाता है और उसके बीच में यहाँ पे लकड़ी के बहुत सारे बीम्स लगाए जाते हैं ताकि इस पे टिक जाए, और फिर इस पे मसाला डालकर, वही कंक्रीट डालकर इसको सूखने के लिए वेट किया जाता है। बोले आज तक हिस्ट्री में कहीं पर भी ये वाले जो बीम्स है लकड़ी वाले जिसको टेम्परेरी लगाया जाता है वो नहीं गिरे। बोले ये घर वो है जिसमें पूरा का पूरा लेंटर भी गिर गया था, है ना। तो बोले कि वो जो तुझे अंदर दिखाई दे रही थी या अंदर तुझे जो आंटी ने जिस तरफ तेरी तरफ बॉल फेंकी वो आंटी नहीं थी बेटा। और वो बोले वो आंटी जो है वो उस घर में रहती है बट वो हर किसी को नहीं दिखती। बोले तेरे को कैसे दिखाई थी? बोले कुछ नहीं, वो बॉल गई थी, उन्होंने हाथ में थी, उन्होंने फेंक दी मेरी तरफ, मैं लेके बाहर आ गया। नॉर्मल इंसिडेंट बोले, मतलब वो अपने हिसाब से एक्सप्लेन कर रहा है कि इसमें तो क्या बड़ी बात है, ठीक है। और इसीलिए ये जो बाहर लोग बैठे ये भी उसके अंदर कभी नहीं जा रहे हैं, ये सिर्फ बाहर बाहर ही रह रहे हैं।
तो फिर भाई अब उसको देखिए कहानी सुन के तो भैया मुझे भी बुखार चढ़ने लगा। मैं कहा अरे भाई अगर यहाँ पर हम्म, गली पॉइंट पे मेरी फील्डिंग लगी होती, मैं चला जाता तो मैं कहा ये तो फंस जाते, अभी बच गए भैया बहुत बहुत। अच्छा अब ये बात सुन रहे हैं, साथ में रात को शाम का वक्त है, खाना वाना वही रात होने को आई है, मन भी कर रहा है एक बार आंटी की तरफ देखें कि आंटी थोड़ा वेव करे, <laughs> फिर हाँ थोड़ा थोड़ा डर भी लग रहा है भाई साहब। फिर बुआ जी ने वही जो पुराने गांव के तरीके होते हैं, क्योंकि दवाई वगैरह दे के देख ली थी उससे हो नहीं रहा था, ठीक है, मंदिर में गए, वहां पे जो विभूति होती है, आप विभूति समझते हैं, है ना, विभूति जो रखी होती है हनुमान जी के चरणों में लगाई, छोटे भाई के माथे पे, हम सबके दूध पिलाया, हनुमान चालीसा का पाठ घर में हुआ, बोले सो जाओ। सुबह उठे एकदम टन टना टन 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 टारा <laughs> सब एकदम वापस से, बोले अब फिर खेलने चलते हैं। मैं कहा नहीं भाई अब यहाँ नहीं खेलेंगे, अब खेलेंगे जाके खेत में। तो this is the real incident. जब भी आपकी कभी, हाँ, तो फिर बुआ जी ने भी समझाया कि हाँ बोले, मतलब वो आपस में बात कर रहे थे, हम सुन रहे थे। मैं कहा भैया माहौल थोड़ा टेंस हो गया है, आंटी यहीं से बॉल फेंक रही है, आंटी आ गई तो तो गड़बड़ हो जाएगी। तो बोले हाँ कई कई बार ऐसा हो जाता है, जब आप अचानक किसी नेगेटिव एनर्जी के इन्फ्लुएंस में आते हो तो आपकी तबीयत बहुत जल्दी विदाउट एनी रीजन खराब हो जाती है। तो ऐसी मोमेंट पे कौन साथ देता है? जय बजरंग बली। घर के आसपास ना खेलें जहां पर बॉल अंदर जाने पे आपको वो बॉल लानी थोड़ी महंगी पड़े, ठीक है।